जय हिंद दोस्तों, आज भारतीय सेना या भूतपूर्व सैनिक अपने हकों के लिए लड़ रहे हैं, उनकी अनदेखी की जा रही है। इसी के बीच में एक वीडियो है जो कि कर्नल वर्मन साहब कह
बट मैं तभी तो बोलता हूँ, Indian army जो है वो अपने आप में एक ब्रांड है और ज़बरदस्त ब्रांड है।
रहे हैं कि भारतीय सेना सेना नहीं अपने आप में एक ब्रांड है दोस्तों, और विश्व की सर्वश्रेष्ठ सेना है। उन्होंने कहा है कि भारतीय सेना किसी भी परिस्थिति में अपने नाम और नमक निशान के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान कर सकती है। ये आप इनका वीडियो देखा, उन्होंने कहा है कि मैंने देखा है ट्रुप्स को, मैंने सीओ रहा हूं, मैंने अपने ट्रुप्स को लड़ते हुए देखा है। सामने वाले चाइनीज थे, उनके पास अच्छी गाड़ियां होती थी, अच्छे सम, अच्छे इक्विपमेंट होते थे, अच्छे संसाधन होते थे। हमारे सैनिक भले मैंने शक्कर पारे से लड़ाए हों, गुड़ और चना खा के, लेकिन उन हमारे सैनिकों का जो डेडिकेशन है और जो उनको सेवा करने का भाव है, जो इस देश के लिए समर्पित है, वो विश्व में सबसे अव्वल है। उन्होंने कहा है कि बाहरी देश की सेनाओं के पास सारी सारी सुविधाएं होती हैं, लेकिन वो ऐसी ठंड में उनको कहो थोड़ी देर खड़े हो जाएं तो कांपने लगेंगे, ऐसी गर्मी में खड़े कर दो तो उनके पसीने से नहला जाएंगे। लेकिन हमारे सैनिक हमेशा मुराल अप रहते, जब भी उनसे पूछो क्या हाल है आपका, आपका मुराल कैसा है, तो हमेशा चीयर अप रहते हैं, चाहे अंदर किसी भी आप कैसे हो, चाहे उनके कपड़े कैसे भी हो, सरकारी पैटर्न के कपड़े हों, जूते कैसे भी हों, खाने के लिए सिर्फ शक्कर पारा हो, लेकिन जोश, जुनून और जज्बा, देशभक्ति सबसे ऊपर है दोस्तों। और उसका नमूना मैं आपके सामने एक वीडियो शेयर कर रहा हूं जो लाखों लोग देख चुके हैं, वायरल हो रहा है, जिसमें राष्ट्रगान गाया जा रहा है, जन गण मन अधिनायक जय हो, और बारिश हो रही है भयंकर। हमारे ट्रुप्स, हमारे अधिकारी, जेसीओ जवान किस तरह खड़े हैं, बिल्कुल सावधान खड़े हैं और बिल्कुल देशभक्ति के साथ देश के लिए ये गीत गाया जा रहा है दोस्तों। ये है भारतीय सेना का गुण, ये है लक्षण, और इसलिए है सर्वश्रेष्ठ हमारे भारत में नहीं विश्व में भी है। और ये हर कोई मानता है इसका, विश्व को भी लोग ये बात कहते हैं कि बड़े डेडिकेटेड है, बड़े डिसिप्लिन है। ये सारी चीज हमारे को देखने को मिलती है। आखिर मैं फिर वहीं पे आता हूं, फिर भी इतना सब कुछ होते हुए, इतना आजकल सोशल मीडिया का होगा, सबके पास जानकारी है, चाहे हमारे माननीय रक्षा मंत्री जी हों, माननीय प्रधानमंत्री जी हों, या बड़े आला अधिकारी हों जो सीधे सेना से संबंध रखते हों, चाहे वो नेता हों, उन्हें सबको पता है कि आज हमारी OROP को लेकर अनदेखी की गई है, इक्वल मिलिट्री सर्विस पे को लेकर की गई है, और ये बातें कोर्ट के जरिए जो आ रही हैं, ये बातें जंतर मंतर पे आ रही हैं, ये बातें सोशल मीडिया पे आ रही हैं। आखिर आपके सामने है सब कुछ, फिर सही डिसीजन लेने में देरी क्यों? क्यों डिसीजन जब लेते हो उसमें बहुत सारा गड़बड़ होके आता है और शायद लोगों को बैक फुट पे जाना पड़ता है। आज आपने बड़ा दिल दिखाइए और जवानों के साथ जो भी थोड़ा जो अनदेखी हुए उस चीज को अनदेखी न मानते हुए आप उनके वेलफेयर के लिए आ गई, हम आपसे ये उम्मीद करते हैं। धन्यवाद दोस्तों।